हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम मल्टीपल कंपनियों को कवर करने वाले हैं, उनसे रिलेटेड क्या-क्या अपडेट आ रहा है ये देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बाजार को देखते हैं। तो बाजार दोस्तों पौने दो परसेंट की गिरावट के साथ सत्रह हज़ार आठ सौ पर क्लोज हुआ। अब देखिए, बाजार ने अठारह हज़ार का लेवल तोड़ दिया, जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था। अब बाजार का सपोर्ट लेवल सत्रह पाँच सौ का बचा है। क्या बाजार ये लेवल को होल्ड कर पाएगा या नहीं, और बाजार के रिलेटेड आगे जो भी अपडेट आएगा, जैसा भी आएगा, हम आपको जरूर कवर करेंगे। तो आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आप चलते हैं, हमारा सबसे फर्स्ट स्टॉक को कवर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है इन्फोसिस। इन्फोसिस की अगर मैं बात करता हूँ, काफ़ी बड़ा पॉजिटिव अपडेट आ रहा है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली और स्टॉक ने एक बार फिर से पंद्रह सौ रुपये का लेवल तोड़ दिया है। उसके साथ ही अगर मैं इसका प्रीवियस क्लोज दिखाऊं तो पंद्रह सौ बाईस रुपये का था। यह गैप डाउन ओपनिंग लेता है पंद्रह सौ आठ रुपये सत्तर पैसे, हाई लगाता है पंद्रह सौ नौ रुपये नब्बे पैसे और लो लगाता है चौदह सौ तिरानवे रुपये के आसपास। काफ़ी अच्छा मार्केट कैप हो चुका था, लेकिन अभी गिरावट के कारण छः लाख उनतीस हज़ार करोड़ का बचा हुआ है, क्योंकि पाँच दिन में हल्की सी गिरावट है, एक महीने में जो तेजी थी वो पूरी प्रॉफिट बुकिंग में कन्वर्ट हो चुकी है, लगभग साढ़े आठ परसेंट की। छः महीने में जो एक अच्छा रिटर्न दिया था इस डीप के बाद, अगर आप देखेंगे ये जो डीप के बाद एक अच्छा रिटर्न दिया था, ये भी पूरा प्रॉफिट बुकिंग के तरफ कन्वर्ट हो रहा है। उसके साथ ही इसका अगर मैं आपको ओवरऑल का परफॉर्मेंस दिखाऊं तो काफ़ी शानदार हमें देखने को मिलता है इन्फोसिस का। अब दोस्तों इन्फोसिस के ऊपर एक पॉजिटिव अपडेट आया है, वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए लाइव मिंट की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। और जो नोमुरा है, जो कि एक ग्लोबली ब्रोकरेज हाउस है, एक रेटिंग एजेंसी है, उन्होंने 2023 का आउटलुक बताया है और कुछ सिलेक्टेड आईटी स्टॉक को दोस्तों बाय करने का रिकमेंड किया है, जैसे कि लाइक इन्फोसिस, टीसीएस। अभी देखिए क्यू थ्री के नंबर में है ना, सभी जन इन्फोसिस को टॉप पिक बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि सबको उम्मीद है कि इन्फोसिस एक अच्छा क्यू थ्री का नंबर दिखाएगा और 2023 में जो चालू होगा जनवरी से, पूरे साल भर में टॉप पिक बने रहेगा इन्फोसिस, ऐसा उलना बोलना है। ये अपडेट कब का है? कल का। अब देखिए बताया ये जा रहा है कि आने वाले 2024 तक, मतलब आने वाला जो फाइनेंशियल ईयर 2024 है, जो मार्च के बाद चालू होगा, उसमें जो आईटी कंपनी है खास करके डोमेस्टिक लेवल की, मतलब हमारे देश की, वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। जो मार्जिन का इशू है वो भी पूरा ख़त्म हो जाएगा, जिसके लिए जो भी ग्लोबली ब्रोकरेज हाउस है वो एकदम बुलिश हमें देखने को मिल रहे हैं दोस्तों आईटी स्टॉक्स के ऊपर। नीचे भी अगर ऐसे ही देखोगे तो बताया गया है कि आने वाले बारह महीने, आने वाले बारह महीने आईटी स्टॉक एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमें दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ टारगेट बताया है उनका, नोमुरा का जो टॉप पिक है TCS, Infosys, Wipro, HCL Tech, Tech Mahindra, उसके साथ ही और भी बहुत सारी कंपनी है, एलटीआई, हेम्पेसिस और प्रेस्टिशन। तो हम इन्फोसिस को कवर कर रहे हैं, तो सभी के टारगेट आपको यहाँ पर दिखेंगे, ठीक है।
तो इन्फोसिस का जो टारगेट है बाय करने का रिकमेंडेड किया गया है, आप देखिए, ठीक है। उसके साथ ही बताया ये गया है कि जो टारगेट प्राइस है वो उन्नीस सौ रुपये का तय किया गया है, ठीक है, टीपी। और अपसाइड लगभग 16% का रिटर्न हमें मिल सकता है करेंट मार्केट के प्राइस से। तो इन्फोसिस को दोस्तों काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर अभी बुलिश पैटर्न पे रखा जा रहा है नोमुरा के तरफ से। तो ये अपडेट अगर देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया है। तो दोस्तों लास्ट ट्रेडिंग सेशन का जो बायबैक का अपडेट है वो हमें आते देखने को मिल रहा है इन्फोसिस के तरफ से, ठीक है। तो इन्फोसिस में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बासठ लाख तिरासी हज़ार क्वांटिटी का वॉल्यूम देखने को मिला, ठीक है, जिसमें से डिलीवरी कितना लिया गया पैंसठ परसेंट का, ठीक है, मतलब इकतालीस लाख क्वांटिटी आप राउंड फिगर में पकड़ सकते हैं। इसके साथ ही कंफर्म कंपनी इन्फॉर्मेशन पे जाता हूँ। बायबैक का अगर मैं डिटेल दिखाता हूँ तेईस तारीख का, मतलब तेईस तारीख को ये अपडेट किया गया है कल की डेट में। फ्राइडे के दिन देखे जाए तो चौदह लाख बीस हज़ार क्वांटिटी यहाँ पर क्या की गई है, बायबैक में खरीदी गई है ओपन मार्केट से, जिसका दोस्तों एवरेज प्राइस देखिए कभी किस प्राइस पे खरीद रही है कंपनी, कभी किस प्राइस पे, लेकिन एक एवरेज प्राइस निकलता है। और स्टॉक में कम गिरावट का कारण यही है, अगर बायबैक नहीं चलता तो स्टॉक अभी तक काफ़ी ज़्यादा गिर गिर गया होता, लेकिन अभी बायबैक चल रहा है तो वो कम गिर रहा है, ठीक है। तो एवरेज प्राइस जो है वो पंद्रह सौ बीस रुपये के आसपास हमें देखने को मिल रहा है इस बायबैक का। मतलब अभी तक जितनी बार भी कंपनी ने बायबैक किया है, मतलब शेयर खरीदा है, उसका एक एवरेज प्राइस बना है जो कि पंद्रह सौ बीस रुपये का हमें देखने को मिल रहा है। तो ये बायबैक अगर एक प्रकार से देखे जाए तो इन्फोसिस को कम गिरने दे रहा है और अपडेट काफ़ी तगड़ा देखने को मिल रहा है। तो अब सेकेंड कंपनी को कवर करते हैं। दोस्तों हमारी जो सेकेंड कंपनी है उसका नाम है डिक्सन टेक्नोलॉजी इंडिया लिमिटेड। देखिए डिक्सन टेक्नोलॉजी ना काफ़ी बढ़िया कंपनी देखने को मिल रही है क्योंकि मोबाइल बनाती है, सबसे बढ़िया बात यह है। और डेली रूटीन में जितने भी सामान यूज़ होते हैं, LED bulb, LED TV, washing machine, fridge, अब ये कंपनी खुद बनाती है। अब इसको गवर्नमेंट ने क्या बोल के रखा है कि हम आपको हर सेगमेंट के अलग अलग पीएलआई स्कीम के अंदर रख रहे हैं, आप हमारा टारगेट पूरा करिए, आप इतना प्रोडक्शन करिए और इंसेंटिव लेके जाइए। इससे क्या हो रहा है, इससे डिक्सन टेक्नोलॉजी का सेल्स भी बढ़ रहा है, गवर्नमेंट अलग से इंसेंटिव दे रही है, तो डिक्सन टेक्नोलॉजी की बल्ले बल्ले है। लेकिन अभी गिरावट देखने को मिल रही है। गिरावट इसलिए क्योंकि चाइना में फैल रहा है कोविड, और कोविड के कारण चाइना है परेशान, और चाइना दोस्तों पूरी दुनिया का सबसे इम्पोर्टेंट मैन्युफैक्चरिंग हब है, ठीक है। अगर उसमें इम्पैक्ट आएगा तो डेफिनेटली जो कंपनियों का ताल्लुक चाइना से है, ठीक है, उनके ऊपर भी असर जरूर देखने को मिलेगा। तो यही रीज़न है दोस्तों डिक्सन टेक्नोलॉजी के गिरने का। लगभग चार परसेंट की गिरावट के साथ सैंतीस सौ उनतीस रुपये पर ट्रेड हुआ, मतलब क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था अड़तीस सौ सतहत्तर रुपये, ओपन होता है अड़तीस सौ ग्यारह रुपये, हाई लगाता है अड़तीस सौ पचपन रुपये, लो लगाता है सैंतीस सौ दस रुपये।
बाईस हज़ार करोड़ की कंपनी है। पीई अर्निंग रेशियो देखिए, डिविडेंड यील्ड देखिए, बावन बिक का ही बावन बिक का लो देखिए। एक महीने में दोस्तों ये चौदह परसेंट गिर चुका है, इसको एक अपॉर्चुनिटी समझिए। बाकी इसने रिटर्न दोस्तों अपने शेयर होल्डर को बहुत ही जोरदार दिया है। अब इसके रिलेटेड जो अपडेट था वो तो मैंने बता दिया, लेकिन कुछ टारगेट भी आ रहा है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर लाया हूँ और एक डोमेस्टिक ब्रोकर है जिनका नाम है शेर खान, जो कि काफ़ी बड़े ब्रोकर हमें देखने को मिलते हैं डोमेस्टिक लेवल पे। इन्होंने Dixon Technology को बाय करने का रिकमेंड किया है, टारगेट दिया है चार हज़ार नौ सौ साठ रुपये का। अभी शेयर का प्राइस आप देख सकते हैं कहाँ है और ये टारगेट आप देख सकते हैं कहाँ है। तो हमारे लिए ये कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए काफ़ी है, ठीक है। हम टारगेट को फॉलो नहीं करते, लेकिन दोस्तों हम उनकी रिसर्च रिपोर्ट ज़रूर पढ़ते हैं। इनको पता है दोस्तों कि कितने जन ट्रेडिंग कर रहे हैं, कितने जन नहीं कर रहे हैं, ठीक है, कहाँ पर इन्वेस्टमेंट सबसे ज़्यादा हो रहा है, कहाँ पर नहीं, इनको सब पता रहता है, क्योंकि ये एक ब्रोकरिंग फर्म है, पूरा डाटा इनके पास रहता है। तो ये जिन पे टारगेट दे रहे हैं, आप वो टारगेट को इग्नोर कर दो, लेकिन जो रिसर्च रिपोर्ट ला रहे हैं वो हमारे लिए काफ़ी पॉजिटिव है, ठीक है। तो हम खाली रिसर्च रिपोर्ट को फॉलो करते हैं, टारगेट को नहीं करते, ठीक है। तो टारगेट एक प्रकार से देखा जाए तो बढ़िया है, कॉन्फिडेंस देने लायक है, और जो अपडेट है वो भी काफ़ी बढ़िया है। अब चलते हैं थर्ड कंपनी के ऊपर। दोस्तों थर्ड कंपनी हमारी ICICI बैंक है, जो कि काफ़ी बड़ा एक अपडेट हमें दे रही है। वो अपडेट हम दिखाएंगे, उससे पहले परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ। परफॉर्मेंस डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ आठ सौ सतहत्तर रुपये पर स्टॉक क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था आठ सौ नब्बे, ओपन होता है आठ सौ तिरासी, हाई लगाता है दोस्तों आठ सौ नब्बे के पास ही और लो लगाता है आठ सौ पिचहत्तर। छः लाख तेरह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो देख लीजिए और रिटर्न देख लीजिए कितना खतरनाक है, बहुत खतरनाक रिटर्न है। H D F C bank जो कि लीडर देखने को मिलती है प्राइवेट में, ठीक है, उसके ठीक नीचे यही कंपनी हमें देखने को मिलती है, मतलब ICICI bank देखने को मिलती है। और ICICI bank H D F C bank को काफ़ी खतरनाक तरीके से कंपटीशन दे रही है। ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्दी ICICI bank H D F C bank से आगे निकल जाएगी। खैर वो आगे जैसा भी होगा हम जरूर अपडेट करेंगे। अब क्या अपडेट आ रहा है वो दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ICICI bank का दोस्तों हमने एनएससी पर चार्ट ओपन किया है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक करोड़ दस लाख क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड हुई थी, काफ़ी शानदार। उसके साथ ही डिलीवरी कितना लिया गया, डिलीवरी लिया गया लगभग साठ परसेंट से ज़्यादा का, ठीक है, साठ परसेंट से ज़्यादा का डिलीवरी। कंपनी, कंपनी का इन्फॉर्मेशन पर अगर मैं लेके जाता हूँ तो देखिए बोर्ड मीटिंग रखा गया है इक्कीस जनवरी को, इक्कीस जनवरी को, और इसी दिन कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आने वाला है और फाइनेंशियल रिजल्ट से बहुत उम्मीद देखी जा रही है, ठीक है। अगर ये अच्छा प्रदर्शन करता है तो आगे हमें एक अच्छा खासा बाउंस बैक देखने को स्टॉक में मिल सकता है। तो ज़रूर आप ICICI bank को भी अपने फोकस में रखकर चल सकते हैं। अब लास्ट कंपनी अपडेट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों बिजनेस स्टैंडर्ड के साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ। चौबीस दिसंबर कल का ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी का नाम है जीएम पॉलीप्लास्ट, ठीक है। इसने रिकॉर्ड डेट दोस्तों बता दिया है बोनस का, और शेयर होल्डर के लिए बहुत खतरनाक है दोस्तों ये।
चार जनवरी का रिकॉर्ड डेट है, तीन जनवरी का एक्स रिकॉर्ड डेट है, ठीक है, एक्स डेट हम जिसे बोलते हैं। ये कंपनी क्या करने जा रही है, हर एक इक्विटी शेयर के बदले, ध्यान से सुनिए, हर एक इक्विटी शेयर के बदले छह इक्विटी शेयर बोनस देने जा रही है। यहाँ पर देखिए, paid up bonus share in ratio six to one का मतलब हर छः, हर एक इक्विटी शेयर के बदले छह इक्विटी शेयर यहाँ पर बोनस मिलने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत खतरनाक ये कंपनी बोनस देने जा रही है। और यहाँ पर देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में मार्केट के प्रेशर के कारण पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगा और स्टॉक एक हज़ार अट्ठावन रुपये पे क्लोज हुआ। दो सौ तीन करोड़ का मात्र मार्केट कैप देखने को मिलता है। इसका ओवरऑल का अगर मैं परफॉर्मेंस दिखाऊं तो ये कंपनी बाजार में दो हज़ार बीस में आई है और एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रही है। साथ में बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो भी देख सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी जोरदार कंपनी देखने को मिलती है, जरूर आप इस कंपनी को अभी अपनी स्टडी में रख सकते हैं। तो ये था मल्टीपल कंपनियों का अपडेट। तो आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।